नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। मैं रंजीत पांडे आप सभी के लिए इस वीडियो में लेकर आया हूं लूसेंट से चुने हुए 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस के एमसीक्यू क्वेश्चंस, और ये हर एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, हमारे इस वीडियो को देखकर अपना रिवीजन कर सकते हैं। तो वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो रोज़ वीडियोस प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, और अच्छा लगता है वीडियो तो लाइक करना मत भूलिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किससे खसरा रोग फैलता है? तो प्रोटोजोआ से खसरा रोग फैलता है। हाथी पग रोग या एलिफेंटाइसिस का कारण क्या है? तो वाइचेरिया, ऑप्शन नंबर डी वाचेरिया हाथी पग रोग या हाथी पांव रोग का कारण होता है। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्न में से कौन सा रोग वायरस से होता है? तो इन्फ्लुएंजा रोग जो है यह वायरस से होता है। निम्न में से कौन सा रोग जीवाणुओं से नहीं होता है? तो छोटी माता रोग जो है यह जीवाणुओं से नहीं होता है। निम्नलिखित में से किस रोग का उन्मूलन हो चुका है? तो चेचक रोग का उन्मूलन यानी कि खत्म, जड़ से खत्म हो चुका है, राइट आंसर हो जाएगा। अकौता या दाद का कारण क्या है? तो शैवाल, राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अकौता या दाद के कारण शैवाल, फंगस, ये सभी ऑप्शन अगर होते हैं तो आपका ये आंसर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, एथलीट फुट नामक बीमारी किससे होती है? तो फंगस के द्वारा एथलीट फुट नामक बीमारी होती है। मियादी बुखार में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो आंतें, मियादी बुखार में शरीर का यह अंग जो है प्रभावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा रोग जीवाणु जनित रोग है? तो चेचक जो है यह एक जीवाणु जनित रोग है। वायरस नामक रोगाणु से फैलने वाला रोग कौन सा है? तो चेचक वायरस नामक रोगाणु से फैलने वाला रोग है। अगला प्रश्न आपके सामने है, विश्व की प्रथम अनुवांशिक संशोधित बछड़ी का नाम क्या है? तो डॉली विश्व की प्रथम अनुवांशिक संशोधित बछड़ी का नाम है। मछली पालन से प्रमुख रूप से क्या प्राप्त किया जाता है? तो मछली पालन से प्रमुख रूप से भोजन प्राप्त किया जाता है। अगला प्रश्न है, किससे विटामिन युक्त तेल प्राप्त किया जाता है? तो मछली से विटामिन युक्त तेल भी प्राप्त किया जाता है भोजन के साथ साथ। मधुमेह के उपचार में क्या उपयोगी होता है? तो इंसुलिन मधुमेह के उपचार में उपयोगी होता है। अगला प्रश्न है, जीवाणु बैक्टीरिया किस संश्लेषित करके बनते हैं या जीवाणु किसका संश्लेषण करते हैं? जीवाणु बैक्टीरिया किसका संश्लेषण करते हैं? तो ये संश्लेषण करते हैं विष का। राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, जीव के जीवन का आधार क्या है? तो जीव के जीवन का आधार अनुवांशिक पदार्थ है, राइट आंसर हो जाएगा।
रुधिर स्कंदन कारक किससे प्राप्त होता है? तो पुनः संयोजी डीएनए से रुधिर स्कंदन कारक प्राप्त किया जाता है। किस वैज्ञानिक ने डॉली भेड़ के क्लोन को प्राप्त किया था? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा doctor Ian Wilmut. Option number D प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। डॉली नाम के भेड़ के क्लोन को इन्होंने डेवलप किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो नई दिल्ली में प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान स्थित है। अगला प्रश्न है, कोशिकीय एवं आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पर है? तो हैदराबाद में कोशिकीय एवं आणविक जीव विज्ञान केंद्र स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में प्रथम परख नली शिशु का जन्म किस वर्ष में हुआ था? तो भारत में 1986 में प्रथम परख नली शिशु का जन्म हुआ था। पादप ऊतक का अंग जिसे उसके मूल स्थान से अलग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो पादप ऊतक का अंग जिसे उसके मूल स्थान से अलग करते हैं उसे कर्तोतक कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। संवर्धन के लिए उपयोगी कर्तोतक पात्रों, पोष पदार्थों एवं उपकरणों के लिए क्या आवश्यक होता है? तो किसी भी चीज़ के संवर्धन के लिए जो भी उपयोग किए जाते हैं इनको सूक्ष्म जीवों से रहित करना सबसे बड़ा काम होता है। राइट आंसर हो जाएगा कंटामिनेट नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व नियामक का उदाहरण कौन नहीं है? तो माफ़ करिएगा, वृद्धि नियामक का उदाहरण कौन नहीं है? तो वृद्धि नियामक लवण प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। लवण यानी कि नमक शरीर की वृद्धि के लिए ज़रूरी नहीं है, है लेकिन उतना भी ज़रूरी नहीं है जितना बाकी ज़रूरी है। एगार पोष पदार्थ क्या होता है? तो एगार एगार एक जेली जैसा पदार्थ होता है। राइट आंसर हो जाएगा, जो कि एक शैवाल की तरह दिखाई देता है। जैव प्रौद्योगिकी शब्द का नाम किस वैज्ञानिक ने दिया है? तो कॉर्ल इरेकी ने जैव प्रौद्योगिकी शब्द को दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिजैविक पेनिसिलिन निम्न में से किससे प्राप्त की जाती है? तो पेनिसिलियम नोटेटम के द्वारा प्रतिजैविक पेनिसिलिन प्राप्त की जाती है। रॉसलिन संस्था एडिनबर्ग में है, जो उसके वैज्ञानिक ने भेड़ के प्रतिरूप डॉली को बनाने में सफलता प्राप्त की थी। उनका नाम क्या है? तो अभी हमने पढ़ा था, इनका नाम है इयान विलमुट। अगला क्वेश्चन है, जीवाणुओं में उपस्थित अतिरिक्त वर्तुल डीएनए को क्या कहते हैं? तो जीवाणुओं में उपस्थित अतिरिक्त वर्तुल डीएनए को प्लाज्मिड के नाम से जाना जाता है। पर्यावरण में उग रहे किसी पादप का संबंध होता है किससे? तो पर्यावरण में उग रहे किसी पादप का संबंध क्षेत्र की मृदा से, उपलब्ध प्रकाश से, क्षेत्र के अन्य पादप, इन सभी से संबंध होता है। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी प्रकृति में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? तो प्रकृति में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत सूर्य है, सही उत्तर हो जाएगा। ग्रीन हाउस प्रभाव किस गैस की वायुमंडल में सांद्रता बढ़ाने से उत्पन्न हुआ है? तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस के वायुमंडल में सांद्रता बढ़ाने से ग्रीन हाउस इफेक्ट उत्पन्न हुआ है।
प्रकृति में जैविक क्रियाओं हेतु उपलब्ध जल की प्रतिशत मात्रा क्या है? तो प्रकृति में जैविक क्रियाओं हेतु उपलब्ध जल की प्रतिशत मात्रा एक प्रतिशत है, राइट आंसर हो जाएगा। जीन निम्न में से किससे बने होते हैं? तो जीन जो है यह डीएनए से बने होते हैं, सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा तत्व पौधों का सूक्ष्म पोषक है? तो बोरोन तत्व जो है पौधों का सूक्ष्म पोषक है। इनमें से वर्मी कंपोस्ट बनाने वाला जीव कौन सा है? तो वर्मी कंपोस्ट बनाने वाला जीव इनमें से केंचुआ है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अविकल्पी परजीवी समूह कौन सा है? तो अविकल्पी परजीवी समूह विषाणु है, राइट आंसर है। एड्स के उपचार हेतु निम्न में से किस प्रकार की औषधियों का प्रयोग किया जाता है? तो एड्स के उपचार के लिए हम एंटी रेट्रोवायरल औषधि का प्रयोग करते हैं, राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वायरस जनित रोगों का समूह निम्न में से कौन सा है? तो वायरस जनित रोगों का समूह यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा पोलियो और डेंगू, ये वायरस के कारण होते हैं, राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किस रोग के वाहक मच्छर नहीं है? तो वायरस के किस रोग के वाहक मच्छर नहीं है? तो टाइफाइड रोग के वाहक मच्छर नहीं है, बाकी मलेरिया, डेंगू, फीलपांव ये सब मच्छर के द्वारा फैलते हैं। मार्च 2005 तक राज्य में चिन्हित एड्स रोगियों की संख्या कितनी थी? तो लगभग लगभग एड्स रोगी बारह सौ चौरासी थे, राइट आंसर हो जाएगा। और ये यूपी की बात हो रही है, ये पूरे स्टेट की बात नहीं हो रही है, ये सिर्फ यूपी का क्वेश्चन था, तो वहाँ का क्वेश्चन का आंसर है। मानव हस्तक्षेप के कारण हुए पर्यावरण परिवर्तन का मानव स्वास्थ्य पर कैसा प्रभाव हो रहा है? तो मानव द्वारा हस्तक्षेप के कारण पर्यावरण परिवर्तन पर मानव में जो स्वास्थ्य में प्रभाव हो रहा है वह बहुत घातक रूप से देखा जा सकता है। एसपीएम किससे संबंधित है? तो वायु प्रदूषण से संबंधित शब्दावली है, राइट आंसर हो जाएगा। सूर्य से आने वाली परावैगनी किरणों से परा पृथ्वीवासियों को बचाने वाली गैस कौन सी है? तो ओजोन लेयर जो है सूर्य से आने वाली परावैगनी किरणों से पृथ्वीवासियों को बचाने वाली गैस है। नेक्स्ट है, ध्वनि प्रदूषण को मापने की इकाई क्या होती है? तो ध्वनि प्रदूषण को मापने की इकाई डेसिबल है, राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा मनुष्य के रक्त से मिलने वाला प्रतिजन नहीं है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मनुष्य के रक्त में मिलने वाला प्रतिजन यहाँ पर ऑप्शन नंबर ओ नहीं है, राइट आंसर हो जाएगा। रुधिर वर्ग ओ वाली स्त्री का विवाह रुधिर वर्ग ए बी वाले पुरुष से होने पर उससे उत्पन्न शिशु में पाए जाने वाले रुधिर वर्गों की संभावना कौन सी होगी? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर यह सही उत्तर हो जाएगा पचास प्रतिशत यह रुधिर वर्ग पाया जा सकता है। मतलब ओ रुधिर वर्ग वाली स्त्री का विवाह रुधिर वर्ग ए बी वाले पुरुष से हो तो उनमें उत्पन्न शिशु में पाए जाने वाले रुधिर वर्ग की संभावना पचास प्रतिशत तक हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, ए बी ओ रुधिर वर्ग का नियंत्रण करने वाले जीन विकल्पी संख्यानुसार कितने होते हैं? तो यह जीन विकल्पी तीन होते हैं, राइट आंसर हो जाएगा।
पादपों की आर्थिक महत्व की दृष्टि से अध्ययन की शाखा क्या कहलाती है? तो इसे हम आर्थिक वनस्पति विज्ञान के नाम से जानते हैं। राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन सा पादप तेल उत्पादक नहीं है? तो ये अरहर जो है दाल उत्पादन करता है, जाकि तेल उत्पादन करता है। इमारती काष्ठ वृक्ष का कौन सा ऊतक होता है? तो द्वितीयक जाइलम प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, इमारती काष्ठ वृक्ष का ऊतक होता है। अश्वगंधा तथा अफीम के पौधों के किन किन भागों से औषधीय महत्व के पदार्थ प्राप्त किए जाते हैं? तो अश्वगंधा और अफीम के मूल और कच्चे फल प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, इनसे औषधीय पदार्थ प्राप्त होते हैं। गोसिपियम किस पौधे का वानस्पतिक नाम है? तो गोसिपियम जो है यह कपास का वानस्पतिक नाम है, राइट आंसर हो जाएगा। मधुमक्खी पालन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त समझी जाने वाली प्रजाति कौन सी है? तो मधुमक्खी पालन के लिए ए मेलीफेरा प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, सर्वाधिक उपयुक्त मधुमक्खी प्रजाति है। मधुमक्खी के छत्ते में पाई जाने वाली मक्खियों के कितने प्रकार होते हैं? तो मधुमक्खी के छत्ते में तीन प्रकार की मक्खियां पाई जाती हैं। शुद्ध शहद सुरक्षित कब तक रह सकता है? तो हजारों वर्षों तक शुद्ध शहद जो है सुरक्षित रह सकता है। रेशम कीट पालन का प्रचलन सर्वप्रथम किस देश में हुआ था? तो चीन देश में रेशम कीट का पालन का प्रचलन सबसे पहले हुआ था। प्रत्येक वृक्क लगभग एक करोड़ तीस लाख वृक्क नलिकाओं से मिलकर बना है, जिन्हें हम क्या कहते हैं? तो इन्हें हम नेफ्रॉन के नाम से जानते हैं। राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मूत्र अम्लीय होता है, इसका पीएच मान कितना होता है? तो मूत्र का पीएच मान लगभग छः होता है। मनुष्य का तंत्रिका तंत्र कितने भागों में बटा होता है? तो मनुष्य का तंत्रिका तंत्र तीन भागों में बटा होता है। मनुष्य के मस्तिष्क का वजन कितना होता है? तो तेरह सौ पचास से चौदह सौ ग्राम तक मनुष्य के मस्तिष्क का वजन होता है। मनुष्य का कंकाल कितने भागों का बना होता है? तो मनुष्य का कंकाल जो है यह दो भागों का बना होता है। राइट आंसर हो जाएगा। मनुष्य के सिर के अंतः कंकाल के भाग को खोपड़ी कहते हैं, इसमें कितनी हड्डियां होती हैं? तो खोपड़ी में कुल उनतीस हड्डियां होती हैं। राइट आंसर हो जाएगा। मनुष्य का कशेरुक दंड कितनी कशेरुकाओं से मिलकर बना होता है? तो कशेरुक दंड तैंतीस कशेरुकाओं से मिलकर बना होता है। निम्न में से कंकाल तंत्र को क्या कार्य करने के लिए यूज़ किया जाता है? यह कंकाल किस काम के लिए होता है? तो कंकाल जो है शरीर के कोमल अंगों को सुरक्षित रखता है, शरीर को निश्चित आकार प्रदान करता है, पेशियों को जुड़ने का आधार प्रदान करता है। ऊपर सभी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। एक वयस्क मनुष्य के शरीर में हड्डियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो दो सौ छह हड्डियां एक वयस्क मनुष्य के शरीर में होती हैं। मनुष्य में बाल्यावस्था में हड्डियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो दो सौ आठ हड्डी बाल्यावस्था में मनुष्य के शरीर में होती हैं।
मनुष्य के सिर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो मनुष्य के सिर में हड्डियों की कुल संख्या उनतीस होती है। नेक्स्ट है, प्रारंभ में रीढ़ की कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो रीढ़ की हड्डी प्रारंभ में तैंतीस राइट आंसर हो जाएगा होती है। विकसित होने पर रीढ़ की कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो विकसित होने पर रीढ़ में छब्बीस हड्डियां होती हैं। विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? तो रतौंधी रोग विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग है जो आंखों से संबंधित है। विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? तो विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी नामक रोग होता है। विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होता है, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? तो विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग रिकेट्स है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। विटामिन ई की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? तो जनन शक्ति का कम होना विटामिन ई की कमी से होने वाले रोगों में आता है। विटामिन के की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर होगा। बीज सुधार का प्रमुख उद्देश्य क्या होता है? तो उपज को बढ़ाना, राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अधिक उपज बीज सुधार का मुख्य कारण है। चावल की उन्नत किस्म कौन सी है? तो चावल की उन्नत किस्म जो है पूसा बासमती, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पौधों को हाइड्रोजन की प्राप्ति किससे होती है? तो पौधों को हाइड्रोजन की प्राप्ति जल से होती है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, शरीर के भीतर रक्त परिभ्रमण में कितना समय लगता है? तो शरीर के भीतर रक्त परिभ्रमण में तेईस सेकंड का समय लगता है। अगला क्वेश्चन है, शोधकर्ताओं द्वारा यह सिद्ध किया गया था कि मनुष्य के शरीर में लगभग कितने बाल होते हैं? तो मनुष्य के शरीर में लगभग पचास लाख बाल होते हैं। एक बार सांस लेने की क्रिया में कितने सेकंड का समय लगता है? तो एक बार सांस लेने की क्रिया में लगभग पाँच सेकंड का समय लगता है। अगला क्वेश्चन है, हृदय की गति कम हो जाने पर इसे सामान्य अवस्था में लाने हेतु किसका प्रयोग करते हैं? तो पेसमेकर का प्रयोग करते हैं हृदय की गति कम हो जाने पर इसे पुनः सामान्य अवस्था में लाने के लिए। मनुष्य में भोजन के पाचन की संपूर्ण प्रक्रिया कितनी अवस्थाओं में पूर्ण होती है? तो भोजन की पाचन की संपूर्ण प्रक्रिया मनुष्य में पांच अवस्थाओं में पूर्ण होती है। आमाशय में भोजन लगभग कितने समय तक रहता है? तो आमाशय में भोजन चार घंटे तक रहता है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। आमाशय में से निकलने वाले जठर रस में कौन सा एंजाइम होता है? तो पेप्सिन और रेनिन एंजाइम आमाशय से निकलने वाले जठर रस में होता है। निम्न में से आंतरिक रस कौन सा है? तो क्षारीय प्रकृति का रस होता है आंतों से निकलने वाला रस। एक स्वस्थ मनुष्य में प्रतिदिन लगभग कितना आंतरिक रस स्रावित होता है? तो स्वस्थ मनुष्य में लगभग दो लीटर आंतरिक रस प्रतिदिन स्रावित होता है। लैंगरहैंस दीपिका की खोज किस चिकित्सा शास्त्री ने की थी? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा लैंगरहैंस नाम के चिकित्सा शास्त्री ने ही लैंगरहैंस दीपिकाओं की खोज की थी, जिनके नाम पर इनका नाम रखा गया है।
इंसुलिन के अल्प स्त्रावण से कौन सा रोग होता है? तो मधुमेह, शुगर, इंसुलिन के अल्प स्त्रावण से यह रोग होता है। अगला क्वेश्चन है, रक्त परिसंचरण की खोज किसने की थी? तो विलियम हार्वे ने। प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज की थी। विलियम हार्वे ने रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज कब की थी? तो 1628 ईस्वी में विलियम हार्वे ने रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज की थी। एक स्वस्थ मनुष्य के हृदय का भार लगभग कितना होता है? तो एक स्वस्थ मनुष्य के हृदय का भार लगभग 300 ग्राम तक होता है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य का हृदय कितने कोष्ठों का बना होता है? तो मनुष्य का हृदय 4 कोष्ठों का बना होता है। शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनिकाओं को क्या कहते हैं? तो शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनियों को हम शिरा के नाम से जानते हैं। हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनियाँ क्या कहलाती हैं? तो हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनियाँ धमनियाँ कहलाती हैं। राइट आंसर हो जाएगा। भ्रूण अवस्था में हृदय एक मिनट में कितने बार धड़कता है? तो भ्रूण अवस्था में एक हृदय एक मिनट में 150 बार धड़कता है। सही उत्तर हो जाएगा। एक धड़कन में लगभग कितना रक्त पंप होता है? तो 70 मिलीलीटर एक धड़कन में रक्त पंप होता है। सामान्य मनुष्य का रक्तदाब कितना होता है? तो 120/80 एम एम एच जी सामान्य मनुष्य का रक्तदाब होता है। निम्न में से मनुष्य में प्रमुख उत्सर्जी अंग क्या है? तो यकृत, खाल और वृक्क, इन सभी माध्यमों में से मनुष्य के शरीर से उत्सर्जन होता है। तो दोस्तों ये थे 100 प्लस क्वेश्चन साइंस के। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और साथ-साथ लाइक करना ना भूलें अगर वीडियो अच्छा लगा है तो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।